नमस्कार दोस्तों, lallu ji ki rasoi में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं बनाने जा रहा हूं मंचूरियन। तो ये मंचूरियन बनाने वाला हूं, पत्ता गोभी से बनाने वाला हूं, बहुत ही एकदम ग्रेवी वाले बनाने वाला हूं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक ठोकिएगा। तो हम चलते हैं मंचूरियन बनाने के लिए। तो मंचूरियन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा किलो पत्ता गोभी लिया है, उसे मैं कद्दूकस कर लिया है। तो देखिए, जैसे कि मैंने कद्दूकस करके दिखा रहा हूँ, तो मैंने कद्दूकस करके लिया है, पर यहाँ पर क्या है, इसमें जूस है। तो मैं जूस को निकालने के लिए एक हाथ लूँगा और उसमें मुट्ठी भर को पूरा दबा दबा के अच्छे से उसका मैं जूस निकाल लूँगा। तो जब देखिए जूस ऐसे निकालते हैं, बहुत तेज़ दबा दबा के इसको निकालिए। अगर आप हाथ का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो एक कपड़ा लीजिए, सूती का कपड़ा लीजिए, उसमें बांध करके अच्छे से इसका जूस निकाल लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर पूरा जूस निकाल लिया है एक अलग बाउल में। तो अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ पर लेता हूँ कुछ मसाले। जैसे कि मैंने यहाँ पर आधा चम्मच लिया है हल्दी पाउडर, ये सिर्फ कलर के लिए है। इसके बाद मैं आधा चम्मच लूँगा लाल मिर्च पाउडर। इसके बाद मैं यहाँ पर लूँगा जीरा पाउडर लूँगा। अब मैं पहले इनको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगा चम्मच की सहायता से। तो यहाँ पर मैं फटाफट अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लिया हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छी तरह से मिक्स कर लिया हूँ। तो देखिए अब इसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर डाल देता हूँ नमक। तो मैं यहाँ पर नमक ऐड कर दिया है। तो देखिए आप स्वाद अनुसार नमक डालिएगा। तो इसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है मैदा आधी कटोरी, और इसके बाद मैंने दो चम्मच लूँगा अरारोट लूँगा। तो देखिए दो चम्मच हो गया है। अब इसके बाद मैं पहले चम्मच की सहायता से इन सभी को अच्छे तरह से मिक्स कर लूँगा। हमें यहाँ पर पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि ये एक पत्ता गोभी है, इसमें नमक डाल दे, डालने के बाद क्या है कि थोड़ा सा जूस आ जाता है। तो मैं यहाँ पर हाथों की सहायता से इसे फटाफट मिक्स कर लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पर एक अच्छा सख्त डो बन के रेडी हो चुका है। तो जैसे कि देखिए बहुत ही अच्छा यहाँ डो बन के तैयार हो गया है। अब मैं क्या करता हूँ, गोल गोल एकदम छोटी छोटी एक बना लेता हूँ गोल। देखिए मैं यहाँ पर एकदम गोल गोल बना लेता हूँ अच्छे से। तो मंचूरियन के बॉल आपको इस तरह बनाने हैं एकदम छोटे छोटे, तो खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो इसी प्रकार से हम क्या कर रहे हैं, सभी बना लेते हैं मंचूरियन बॉल। तो देखिए मैंने यहाँ पर सारे मंचूरियन बॉल बना लिए हैं। अब हम क्या करते हैं, इसको फ्राई करना है। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर तेल गरम होने के लिए पहले से रख दिया था। तो इसे मैं हमें एक एक क्या है फ्राई होने के लिए डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने फटाफट डाल दिया है। और देखिए, और कलछी की सहायता से हमें थोड़ा सा चला देना है ताकि ये चारों तरफ अच्छे से पक जाए।
तो देखिए यहाँ पर मेरे क्या हो गए हैं, मंचूरियन बॉल एकदम ब्राउन कलर के हो गए हैं, मतलब गोल्डन कलर के हो गए हैं। ये पक चुके हैं अच्छी तरह से। मैं इसे फटाफट निकाल लेता हूँ बाहर। तो देखिए इसी प्रकार हम फ्राई कर लेंगे बाकी। तो अब हम चलते हैं मंचूरियन बनाने के लिए। तो मैंने उसी कढ़ाई को लिया है, उसमें मैं एक चम्मच ऑयल बचा के रख दिया है। इसमें मैं क्या करूँगा, दो लहसुन लूँगा, उनको मैं चॉप करके लिया हुआ है। इसके बाद मैंने एक हरी मिर्च लिया हूँ, उसको भी मैंने चॉप करके बारीक करके लिया हुआ है। इसके बाद मैंने यहाँ पर दो प्याज करके दो प्याज लिया है लंबी स्लाइस में। अब इनको मैं क्या करूँगा, एक स्लाइस निकालूंगा चम्मच के साथ साथ। देखिए एकदम स्लाइस निकल गई है, सभी एकदम बारीक निकल गई है अच्छी तरह से। अब ये सॉफ्ट हो गई है। तो देखिए अब इसके बाद मैं क्या करूँगा, इसमें मैं ऐड करने वाला हूँ शिमला मिर्च। इसको मैं लंबे स्लाइस में कट करके लिया हुआ है। इसको भी हमें सॉफ्ट कर लेंगे दो मिनट तक। तो दो मिनट तक आपको इसको सॉफ्ट करना है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। तो देखिए यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, इसमें ऐड करेंगे टमाटो केचप ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर टमाटो केचप एक चम्मच ऐड किया है। इसके बाद मैं एक चम्मच ग्रीन चिली ऐड करने करूँगा। तो इसके बाद मैं ऐड करने वाला हूँ यहाँ पर सोया सॉस एक चम्मच ऐड करूँगा। अब मैं इनको सभी को अच्छे से मिक्स कर लूँगा। तो मिक्स करते रहिए, इसी प्रकार आपको मिक्स करते रहना है लगभग दो मिनट तक। अब इसके बाद मैं आधा चम्मच डाल दूंगा ब्लैक पेपर। इसको भी अच्छे से मिक्स कर दूंगा। तो यहाँ पर इसका ब्लैक पेपर हमारा अच्छे तरह से मिक्स हो गया है। अब मैं यहाँ पर तो ग्रेवी के लिए आधा कप पानी डाल दूंगा। तो पानी मैंने ऐड कर दिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पर फ्रूट कलर लूँगा, ये रेड कलर है, यहाँ पर एक पिंच लूँगा मैं। इसके बाद मैंने दो चम्मच अरारोट लिया है, उसमें मैं पानी डाल करके घोल तैयार कर लूँगा। तो इसे मैं फटाफट कर लेते हैं घोल। ये घोल डालने से क्या है कि ग्रेवी अच्छे से हो जाएगी, एकदम गाढ़ी वाली ग्रेवी हो जाएगी। तो इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो मिनट तक इसे ग्रेवी को हम पकाएंगे। तो देखिए मेरी यहाँ ग्रेवी क्या है, एकदम कुछ भी ग्रेवी नहीं बची है। तो देखिए बहुत ही कम ग्रेवी बची है। तो यहाँ पर मंचूरियन एकदम ड्राई बन जाएगा। तो मुझे क्या है, ग्रेवी चाहिए, तो इसलिए मैं क्या करूँगा, अब यहाँ पर मैं ऐड करूँगा आधा कप और पानी।
अब ये पानी को मैं अच्छे से पकाऊंगा ताकि ग्रेवी अच्छे से गाढ़ी हो जाए। तो देखिए इस तरह आपको पकाना है चला चला के। तो देखिए यहाँ पर ग्रेवी हमारी क्या है, एकदम गाढ़ी हो चुकी है। अब हम यहाँ पर डाल देंगे मंचूरियन बॉल जो हम फ्राई करके रखे थे। चला दें इसे अच्छी तरह से। तो देखिए यहाँ पर हमारा बॉल ग्रेवी के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब हम क्या करेंगे, टेस्ट के अनुसार आप यहाँ पर नमक ऐड कीजिएगा। अब इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लें। बस ये मंचूरियन हमारा रेडी हो चुका है। बस ऐसे चलाते रहिए एक मिनट तक। तो देखिए यहाँ पर हमारी मंचूरियन pattagobhi manchurian रेडी हो चुकी है। तो दोस्तों मंचूरियन बनके हो गया है तैयार। ये पत्ता गोभी का मंचूरियन है। फ्रेशनेस के लिए मैं यहाँ पर डाल दूंगा थोड़ा सा हरी धनिया की पत्तियाँ। अब बस कांटों की इस कांटे वाला जो चम्मच होता है उसी से आप इंजॉय कीजिए। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।